It's not a game, it's a rage thing.
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं cryptocurrency मार्केट अभी आपको ग्रीन देखने को मिल रहा है। बिटकॉइन की बात करें तो बिटकॉइन 24 के को क्रॉस कर चुका है। पिछली वीडियोस मैंने आपको लगातार बताया था बिटकॉइन के बारे में और वहाँ पे मैंने आपको बताया था जब बिटकॉइन 24 के को क्रॉस करेगा, यहाँ पे मैं आपके लिए नया चार्ट लेके आऊँगा। अब यहाँ अगर हम बिटकॉइन की बात करें तो बिटकॉइन डेली फ्रेम में, जो यूएस डॉलर का डेली फ्रेम है बिटकॉइन का, वहाँ पे एक नया चार्ट बन के आया है और ये उसे ब्रेकआउट कर चुका है। इस चार्ट के बारे में हर कोई जानता है, जो नहीं जानता उन्हें बता दूँ, इस चार्ट को बोलते हैं असेंडिंग ट्रायंगल। ये जो चार्ट पैटर्न होता है ये तब यूज़ किया जाता है जब ये चार्ट पैटर्न शो होता है। ये हमें दिखाता है कि मार्केट में ग्रोथ दिखने वाली है, एक Bull Run हमें दिखने वाला है। तो करंट हम इस चार्ट का यूज़ कर रहे हैं और ये जो चार्ट पैटर्न है जो बना है डेली फ्रेम में, ये इसको यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये यहाँ पे ये ब्रेकआउट कर चुका है, इसको क्रॉस कर चुका है। अब ये उसका मूवमेंट अप की तरफ है। तो बिटकॉइन का जो हमारा नेक्स्ट टारगेट होने वाला है वो करीब होने वाला है 24 के जो जो क्रॉस कर चुका है वो होने वाला है 26 के, 29 के। और ये जो हमारा जो रेसिस्टेंस है आप ये देख सकते हैं 31 के को, ये हमारा मेन रहेगा। लेकिन 29 के ये आने वाले 30 से 40 दिनों में क्रॉस कर सकता है। बिटकॉइन में एक अच्छा हमें ग्रोथ देखने को मिल सकता है। ये मैं 30 से 40 डेज मैक्सिमम बोल रहा हूँ, हो सकता है 15 से 20 दिनों में बिटकॉइन में और अच्छी ग्रोथ देखने को मिले। अब यहाँ पे अगर हम बिटकॉइन बात करें, यहाँ पे हम एलियट वेव का यूज करते हैं तो यहाँ पे आप देखते हैं वन, ठीक है, वन टू थ्री फोर। अब फोर के बाद फाइव आता है। फाइव की जो तीन चांसेस बन रहे हैं, यहाँ पर मैं लाइन ड्रॉ है, ये ऑटोमेटिक आप ट्रेडिंग व्यू में आएंगे, आपको ये टूल्स मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। फाइव का जो चांस है, ये पहला टारगेट बनता है करीब 24 के 783, लगभग 25 के के बराबर। सेकंड टारगेट जो बन रहा है वो बन रहा है 26 के और थर्ड टारगेट बन रहा है 29 के। मतलब ये जंप करके इन तीनों टारगेट पे पहुंच सकता है, लेकिन जो लगता है सेकंड टारगेट ये उसको भी पहुंच जाएगा आराम से। तो बिटकॉइन जब इतनी आसानी से 26 के अगर पहुंच जाता है तो अदर cryptocurrencies जो हैं वो आपको और प्रॉफिट देंगी। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे कुछ cryptocurrencies रिसेंटली मैंने सजेस्ट किया है, जाके आप उनको में इन्वेस्ट कर सकते हैं। खासकर मैंने शिबा इनु का बहुत दिन बाद शिबा इनु के बारे में बताया था और मैंने कुछ टारगेट्स दिए हैं। अगर आपने वो देखा होगा वीडियो, वहाँ पे मैंने कुछ टारगेट्स दिए थे। पहला टारगेट था 1300 और मुझे लग रहा है आने वाले सात दिनों में पहले टारगेट को ये अचीव कर लेगा। जो पहला टारगेट है शिबा इनु उसको अचीव कर लेगा। उसके बाद हम नेक्स्ट टारगेट की तरफ बढ़ेंगे। वहाँ पे मैंने बस शिबा इनु का अपडेट दिया था, कोई फालतू वीडियो नहीं बनाई थी, जैसे कि मैं टाइम वेस्ट नहीं करता, जो मेन टॉपिक है उसी बात करता हूँ। तो बिटकॉइन में जो है अभी हमें एक अच्छा Bull Run देखने को मिल सकता है और ये चार्ट जो है ये अच्छे से वर्क भी कर रहा है, आप देख सकते हैं। अब आप क्या सोचते हैं बिटकॉइन के बारे में, आप कमेंट जरूर कीजिएगा। ये चार्ट आपको कैसा लगा और भी अगर कोई अपडेट चाहिए तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल दोस्तों अभी इस वीडियो में इतना ही, तब तक आऊँगा नए वीडियो में किसी बेहतरीन टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।